बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जी, आज का लेक्चर SecondCountableSpace पे है, topological स्पेस में। SecondCountableSpace क्या होती है, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Topological space is called the SecondCountableSpace if it has the countable base for that topology. इससे पहले फर्स्ट काउंटेबल स्पेस हम पढ़ चुके हैं। फर्स्ट काउंटेबल स्पेस के लिए हर पॉइंट के ऊपर topological स्पेस में आपको काउंटेबल लोकल बेस चाहिए होती है, लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ काउंटेबल बेस चाहिए होती है। जिस भी topology का जिक्र हो रहा है, जो भी topology अंडर डिस्कशन होगी, उस topology के साथ आपने जो बेस बनानी है उस topology की, that should be a countable set itself. इसकी एग्जांपल्स देखते हैं।
ये देखिए, ये देखिए जी, सबसे पहले डिस्क्रीट स्पेस हमारे पास है। डिस्क्रीट स्पेस के बारे में यहाँ कहा जा रहा है कि discrete space is not second countable, जबकि ये फर्स्ट काउंटेबल में हमने पढ़ा कि ये फर्स्ट काउंटेबल थी लेकिन ये सेकंड काउंटेबल नहीं है। इसकी वजह क्या है? क्योंकि स्पेशली यहाँ पे कहा गया कि discrete space if it is on uncountable set, अगर किसी अनकाउंटेबल सेट के ऊपर आप डिस्क्रीट स्पेस बना रहे हैं तो फिर डिस्क्रीट स्पेस सेकंड काउंटेबल नहीं होगी। अगर किसी काउंटेबल सेट के ऊपर आप डिस्क्रीट बना रहे हैं तो फिर वो काउंटेबल हो सकती है। इसकी वजह क्या है ये मैं आपको मिसाल से समझाती हूँ कि देखें, अगर आपके पास एक सेट काउंटेबल है, यानी कि काउंटेबल का मतलब है फाइनाइट है, इसके अंदर सिर्फ दो एलिमेंट्स हैं। आप इसके ऊपर जब टॉप बनाएंगे, इसकी topology डिस्क्रीट topology बनाएंगे, तो इसके अंदर क्या आएगा? इसके अंदर सिर्फ फाइनाइट मेंबर्स ही आएंगे। इसके अंदर सिर्फ फाइनाइट मेंबर्स ही हैं इसकी topology में, क्योंकि सेट खुद फाइनाइट है, सेट खुद काउंटेबल है, तो इसकी topology में भी काउंटेबल मेंबर्स आएंगे। अब डिस्क्रीट topology की बेसिस कैसे बनती है? डिस्क्रीट topology की बेसिस जो हमारा स्टैंडर्ड तरीका है, हम तमाम जो है वो सिंगलटन्स को उठाते हैं और बेसिस सेट में डाल देते हैं, तो ये बेसिस बन जाती है। बेसिस जो है वो तमाम सिंगलटन सेट्स के ऊपर कंट्रीब्यूट करती है, मतलब कंसिस्ट करती है। इसका मतलब ये हुआ कि ये है जी आपके पास बेसिस। अब अगर ये सेट फाइनाइट है तो बेसिस भी फाइनाइट है, इसमें दो मेंबर्स आए। अगर आपके पास सेट खुद इन्फिनिट हो, यानी कि एक्स के बजाय यहाँ रियल नंबर्स का सेट हो, तो रियल नंबर्स तो इन्फिनिट होते हैं, यानी कि अनकाउंटेबल सेट होता है, तो फिर यहाँ कितने सिंगलटन आएंगे? अनकाउंटेबल। तो ये आपके ग्राउंड सेट के ऊपर डिपेंड कर रही है कि ग्राउंड सेट क्या है। ग्राउंड सेट अगर फाइनाइट है तो फिर बेसिस भी फाइनाइट, ग्राउंड सेट काउंटेबल है तो बेसिस भी काउंटेबल, ग्राउंड सेट अनकाउंटेबल है तो बेसिस भी अनकाउंटेबल बनेगी, क्योंकि ये तमाम सिंगलटन्स को कंटेन करती है।
तो इसलिए यहाँ पे जो मैंने रिमार्क दिया हुआ है कि डिस्क्रीट स्पेस SecondCountableNoun नहीं है अगर ये किसी अनकाउंटेबल सेट पे बन रही है। मिसाल के तौर पे ये रियल नंबर्स पे बन रही है तो फिर ये SecondCountableSpaceNoun नहीं है, क्योंकि ये तमाम सिंगलटन्स को कंटेन करती है। लेकिन अगर डिस्क्रीट स्पेस खुद किसी काउंटेबल सेट के ऊपर बन रही है तो फिर ये SecondCountableNoun होगी। ठीक है जी। इसके बाद इनडिस्क्रीट स्पेस को देख लेते हैं। इनडिस्क्रीट स्पेस में कि क्या आपकी इनडिस्क्रीट स्पेस की पहले बेसिस देखते हैं कि बेसिस कैसी होती हैं, क्योंकि उसकी बेसिस के ऊपर डिपेंड करता है कि वो, अ, काउंट, SecondCountableNoun है कि नहीं। तो बेसिस जो है इनडिस्क्रीट स्पेस की हमेशा एक ही एलिमेंट को कंटेन करती हैं, क्योंकि आपके पास इनडिस्क्रीट स्पेस में topology के अंदर सिर्फ फाई और एक्स होता है, तो इसमें से सिर्फ आप एक्स, अ, सेट को, ओपन सेट को उठाते हैं और बेसिस में डाल देते हैं, तो ये बेसिस बन जाती है। तो बेसिस होती ही काउंटेबल, एक ही मेंबर को कंटेन करती है, तो बेसिस काउंटेबल सेट होता है, जिसकी वजह से, अ, बेसिस काउंटेबल होने की वजह से हम कहते हैं कि हमारी हर इनडिस्क्रीट स्पेस जो है वो हमेशा SecondCountableNoun होगी। अब यहाँ पे एक्स सेट खुद चाहे काउंटेबल हो चाहे अनकाउंटेबल हो, एक्स का मतलब चाहे आर हो या एक्स का मतलब कोई फाइनाइट सेट हो ए बी सी, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ पे इनडिस्क्रीट स्पेस में बेसिस के अंदर हमेशा एक ही एलिमेंट आएगा, एक से ज़्यादा आएगा ही नहीं। ठीक है, तो बेसिस हमेशा फाइनाइट ही होगी, चाहे वो किसी अनकाउंटेबल सेट पे बने चाहे काउंटेबल पे बने, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इनडिस्क्रीट स्पेस, स्पेस जो है वो हमारे पास हमेशा SecondCountableNoun होगी। अब यहाँ पे देखें, और यूजुअल topology तीसरी हमारी एग्जांपल है कि यूजुअल topology SecondCountableNoun नहीं होती, क्योंकि इसकी जो बेसिस है वो हमने बनानी जो सीखी थी बेसिस, इसकी बेसिस में तमाम ओपन इंटरवल्स आते हैं, पहली बात। ठीक है, इसकी जो बेसिस होती है it contains all the open intervals. ठीक है, सिर्फ जितने भी आप ओपन इंटरवल्स स्टॉक के अंदर हैं सिंगल, आप उन्हें उठाएँ और बेसिस में डाल दें तो आपके पास ये बेसिस सेट बनेगा। आप कितने ओपन इंटरवल्स हैं, चूँकि रियल नंबर्स खुद इन्फिनिट हैं, अनकाउंटेबल सेट है, तो इसलिए आपके पास अनकाउंटेबल ओपन इंटरवल्स बनेंगे। तो इस नज़र से देखें तो आपकी बेसिस जो है वो अनकाउंटेबल होती है, that's why ये SecondCountableNoun नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पे अगेन आप इसको थोड़ा सा, आ, इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि आप बेसिस के अंदर, जैसे मैंने आपसे कहा था कि लोकल बेस के भी एक से ज़्यादा तरीके होते हैं एक पॉइंट पे बनाने के, इसी तरह से बेसिस भी एक से ज़्यादा बन सकती हैं, किसी एक topology के साथ एक से ज़्यादा बेसिस कनेक्ट हो सकती हैं। अब ये तो वो सिंपल बेसिस थी।
जो आपने सारे सिंगल ओपन इंटरवल्स उठाए और इसमें डाल दिए। लेकिन अगर हम इन ओपन इंटरवल्स को थोड़ा सा यहाँ पे एक कंडीशन लगा दें कि हम वो ओपन इंटरवल्स उठा रहे हैं जिनके एंड पॉइंट्स रैशनल पॉइंट्स हैं, यानी कि इस तरह के ओपन इंटरवल्स उठा रही हूँ जिनके एंड पॉइंट्स रैशनल नंबर्स हैं, ठीक है। तो रैशनल नंबर्स चूँकि काउंटेबल होते हैं, दैट्स वाई आपके पास जो यहाँ पे ओपन इंटरवल्स बनेंगे वो कितनी तादाद में बनेंगे, वो नो डाउट कि आपके पास फिर काउंटेबल तादाद में बनेंगे, क्योंकि रैशनल नंबर्स काउंटेबल होते हैं। अगर आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसी बेसिस बनाएंगे जिनके अंदर रैशनल एंड्स वाले ओपन इंटरवल्स अगर आप डालें तो फिर आपकी जो बेसिस है वो काउंटेबल बन सकती है। तो इसका मतलब है आपके पास बेसिस बनाने के भी चूँकि एक से ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं। अब ये ऑप्शंस यहाँ पे बड़े इंपॉर्टेंट हैं, आपको पता होना चाहिए कि जी किसी भी यूजुअल topology की बेसिस इस तरह से भी बन सकती है और उस तरह से भी बन सकती है, क्योंकि यहाँ पे हमने जी स्टेटमेंट देनी है कि ये यूजुअल topology SecondCountableHai कि नहीं है। तो अगर आप सिर्फ आपके जहन में आपको सिर्फ इतना नॉलेज होगा कि सिर्फ सिंगल इंटरवल्स ओपन इंटरवल्स उठाते हैं और बेसिस में डालते हैं, तो फिर इस पॉइंट ऑफ व्यू से तो बेसिस अनकाउंटेबल हो जाती है। लेकिन अगर रैशनल एंड वाले ओपन इंटरवल्स आप उठाएं और बेसिस में डालें तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से फिर आपकी यूजुअल topology SecondCountableHai। जी, अब हमारी चौथी एग्जांपल है कि आर टू यूजुअल topology के साथ डिस्कस करें। अब आर टू जो है यूजुअल topology में, इसके topology के अंदर जो मेंबर्स होते हैं वो यूनियन ऑफ ओपन डिस्क्स होती हैं, और उसमें इसकी जो बेसिस बनती है उस बेसिस में सिर्फ सिंगल सिंगल ओपन डिस्क्स अगर हम उठाएं और बेसिस में डाल दें तो ये सेट कंप्लीट बेसिस की डेफिनेशन सेटिस्फाई करता है। इनके सिंगल ओपन डिस्क्स उठाएं और बी सेट में डाल दें तो ये बेसिस बन जाएगा। इस पॉइंट ऑफ व्यू से कितनी इन, आ, ये जो बीट आपकी बेसिस बनती है आर टू की, वो बनती है आपके पास अनकाउंटेबल। इस पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये SecondCountableNahi है। लेकिन अगर हम यहाँ पे इस चीज़ को मद्देनज़र रखें कि हम ऐसी ओपन डिस्क उठा के बीटा में डालें जिनके रेडियस रैशनल नंबर्स हैं और जिनके सेंटर्स भी रैशनल नंबर्स हों स्पेसिफिकली, यानी कि हम ब्लाइंडली सारी ओपन डिस्क ना उठा के डालें, हम सिर्फ वो ओपन डिस्क उठाएं टॉ में से, यूजुअल topology में से, जिनके रेडियस और सेंटर्स दोनों रैशनल नंबर्स हैं। तो फिर चूँकि रैशनल नंबर्स काउंटेबल होते हैं, that's why इस तरह की डिस्क की तादाद भी आपके पास काउंटेबल ही आएगी, काउंटेबल अनकाउंटेबल नहीं आ सकती है। इस केस में इस तरह की अगर आप बेसिस बनाते हैं तो फिर इस केस में आपके पास यूजुअल topology on are to भी SecondCountableBanti है।
जी, तो हमने यहाँ पे फर्स्ट एंड SecondCountableSpace को डिटेल से पढ़ लिया और हमने ये भी देख लिया कि हमारी रूटीन लाइफ की जितनी भी टोपोलॉजिकल स्पेसेस हैं जिनको हम बार बार डिस्कस करते हैं उनमें से कौन फर्स्ट काउंटेबल, कौन सी SecondCountableSpace होती हैं। इसके बाद ये नोट है इंपॉर्टेंट, ये देख लें कि हर SecondCountableSpace हमेशा फर्स्ट काउंटेबल होगी, लेकिन कन्वर्स इसका ट्रू नहीं है। यानी कि जो स्पेस आपके पास SecondCountableSpace बनेगी वो लाजमी है कि फर्स्ट काउंटेबल भी बने, लेकिन जो फर्स्ट काउंटेबल है वो SecondCountableSpace नहीं हो सकती। इसकी वजह क्या है? देखिए, अगर आप काउंटेबल, फॉर एग्जांपल एक स्पेस जो SecondCountableSpace है इसका मतलब है उसकी बेसिस काउंटेबल है, ठीक है। अगर आप बेसिस काउंटेबल निकालते हैं तो फिर लोकल बेस भी काउंटेबल निकलने के चांसेस होते हैं, इसका मतलब ये है। और अगर आपके पास बेसिस ही काउंटेबल ना निकले तो फिर लोकल बेसिस का मतलब है कि काउंटेबल नहीं निकलेगी। लेकिन लोकल बेस अगर काउंटेबल निकले तो वो बेसिस के काउंटेबल होने की कोई गारंटी नहीं देती, ठीक है। इसका मतलब है कि किसी भी topology की बेसिस सेट अगर काउंटेबल होता है तो वहाँ से आपको गारंटी मिल जाती है कि उसकी लोकल बेस भी काउंटेबल हर पॉइंट पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि हर SecondCountableSpace जो है वो आपके पास फर्स्ट काउंटेबल होती है। जी, कुछ इसके रिजल्ट्स हैं फर्स्ट काउंटेबल से रिलेटेड कि every subspace of the first countable space is first countable. यानी कि अगर कोई टोपोलॉजिकल स्पेस एक्स टॉ है और ये आपके पास फर्स्ट काउंटेबल है और वाई टॉ वाई जो है इसकी सब स्पेस है, ठीक है। तो अगर सुपर स्पेस आपके पास काउंटेबल है तो सब स्पेस भी काउंटेबल होगी, फर्स्ट काउंटेबल होगी। वो कैसे फर्स्ट, फर्स्ट काउंटेबल होगी? देखिए, फर्स्ट काउंटेबल स्पेस, कोई, कोई भी स्पेस फर्स्ट काउंटेबल स्पेस तब होती है जब उसके हर पॉइंट के ऊपर लोकल बेस जो है वो काउंटेबल हो। जैसे एक्स के हर पॉइंट के ऊपर लोकल बेस जो है आपके पास काउंटेबल हो, ठीक है। तो आप ये देखें कि अगर सुपर सेट के अंदर आपको हर पॉइंट के ऊपर लोकल बेस काउंटेबल मिलाती है, मिल जाती है, तो फिर सब स्पेस के अंदर भी आपको हर पॉइंट के ऊपर लोकल बेस काउंटेबल मिलती है। ये देखिए, आपके पास अगर सुपर topology जो है टॉ एक्स है और टॉ एक्स के अंदर इस तरह के मेंबर्स हैं तो टॉ वाई बनती कैसे है? टॉ वाई जो है आपके पास सुपर topology के ओपन सेट्स का वाई के साथ इंटरसेक्शन लेने से बनती है ना। यानी कि आपके पास जो सब स्पेस है, रिलेटिव topology है, ये सुपर topology के ऊपर डिपेंड कर रही होती है। तो अगर सुपर topology में आपको हर पॉइंट के ऊपर लोकल, क्योंकि लोकल बेस कैसे बनती है, किसी भी पॉइंट के ऊपर लोकल बेस के लिए आप मेंबर्स topology में से ही उठाते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ से अगर आपको सुपर topology में फाइनाइट मेंबर्स हैं तो उन्हीं फाइनाइट मेंबर्स की इंटरसेक्शन आप लेंगे वाई के साथ, तो आपके पास रिलेटिव topology के ओपन सेट्स बनेंगे। तो आपको यहाँ पे फाइनाइट सेट्स अगर ये काम कर लेते हैं, लोकल बेस बना लेते हैं, तो फिर रिलेटिव topology के अंदर भी करस्पॉन्डिंगली इसी तरह से आपको फाइनाइट मेंबर्स ही एज अ लोकल बेस के मेंबर्स के तौर पे मिलेंगे। तो आपको काउंटेबल, अगर सुपर topology फर्स्ट काउंटेबल है, यानी कि हर पॉइंट पे लोकल बेस काउंटेबल बनती है, तो फिर रिलेटिव में भी यही चीज़ होगी। अच्छा जी, इसको समझने के लिए इस तरह से करते हैं कि जैसे आपके पास सुपर स्पेस जो है एक्स आपके पास फर्स्ट काउंटेबल है और वाई उसकी सब स्पेस है, ये उसका सबसेट है। अब सब स्पेस को भी हमने फर्स्ट काउंटेबल दिखाना है। हमने उसके लिए उसके सब स्पेस में से एक आर्बिट्रेरी पॉइंट सेलेक्ट किया ए, इसके ऊपर बेसिस लोकल बेसिस बना के चेक करते हैं। अगर वो काउंटेबल आ गई तो फिर इसका मतलब है वाई के हर एलिमेंट के ऊपर काउंटेबल लोकल बेस है। अब चूंकि x आपके पास फर्स्ट काउंटेबल है, ये a point चूंकि आप y में से ले रहे हैं और y x का सबसेट है, इसका मतलब है ये a point x का भी एलिमेंट है। तो x चूंकि फर्स्ट काउंटेबल है तो हम x के अंदर a के ऊपर लोकल बेसिस काउंटेबल बना सकते हैं, काउंटेबल लोकल बेसिस हमारे पास बन सकती है। सपोज करें कि x के अंदर जो a point पे लोकल बेसिस बनती है वो ये काउंटेबल है, यानी कि इसके अंदर काउंटेबल ओपन मेंबर्स हमने डाले हैं, ओपन सेट्स काउंटेबल तादाद में। अब यही इसी पॉइंट के ऊपर अगर हमने लोकल बेस बनानी है y के अंदर, तो सपोज करें कि उसको मैं प्राइम से रिप्रेजेंट करती हूँ। अब चूंकि y के अंदर जो ओपन बेस इसकी लोकल बेस बनेगी इस पॉइंट के अकॉर्डिंग, वो लोकल बेस जो है नो डाउट ओपन सेट्स को कंटेन करेगी, लेकिन ये ओपन सेट्स जो हैं ये हमारे पास टॉ वाई से आएंगे, इनका ताल्लुक टॉ वाई से होगा। और टॉ वाई के मेंबर्स कैसे बनते हैं? टॉ वाई के मेंबर्स ऐसे ही बनते हैं कि टॉ एक्स के मेंबर्स का आप इंटरसेक्शन लेते जाएं, वाई के साथ टॉ वाई के मेंबर्स बनेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर जो ओपन सेट्स आते हैं उन्हीं ओपन सेट्स से ही के करस्पॉन्डिंगली यहाँ पे आपके पास ओपन सेट्स आते हैं। अगर ये आपके पास काउंटेबल है तो ऑटोमेटिकली फिर ये भी काउंटेबल आएगा, यानी कि एक पॉइंट के ऊपर अगर लोकल बेस आपके पास सुपर topology में काउंटेबल बन रही है तो फिर रिलेटिव topology में भी काउंटेबल बनेगी। That's why अगर सुपर topology आपके पास फर्स्ट काउंटेबल है तो रिलेटिव topology यानी कि सब स्पेस भी उसकी फर्स्ट काउंटेबल ही निकलेगी। जी, सेकंड नोट है आपके पास every subspace of second countable space is also second countable. जिस तरह से फर्स्ट काउंटेबल की स्पेस, फर्स्ट काउंटेबल की हर सब स्पेस फर्स्ट काउंटेबल होती है, इसी तरह से SecondCountableकी हर सब स्पेस भी SecondCountable होती है, क्योंकि सुपर स्पेस की अगर बेसिस काउंटेबल है तो फिर सब स्पेस की बेसिस भी काउंटेबल है, क्योंकि SecondCountableBasis की बेस पे बनती है। तो बेसिस अगर आपके पास ये एक्स टॉ है, ठीक है, एक्स टॉ एक्स है, और इसकी जो सब स्पेस है वो वाई है। अगर आपके पास इसके अंदर इसकी बेसिस जो है वो आपके पास काउंटेबल सेट है, क्योंकि बेसिस के अंदर मेंबर्स कहाँ से आने हैं, टॉ एक्स से आने हैं, तो अगर यहाँ आपके पास काउंटेबल तादाद में है तो फिर इसकी जो बेसिस बनेगी आपके पास वो भी काउंटेबल ही बनेगी, क्योंकि इसकी बेसिस भी इसके ओपन मेंबर से आई और इसके ओपन मेंबर्स टॉ एक्स के ओपन मेंबर्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो सुपर स्पेस इस, जिस तरह से मैंने फर्स्ट काउंटेबल में लोकल बेस बना के दिखाई और फिर इस तरह से आपको बताया, इसी तरह से सिंपल बेस भी इसी तरह से डिपेंड करती है, क्योंकि बेस जो है रिलेटिव topology की जो बेस है वो सुपर topology की बेस के ऊपर डिपेंड करती है। अगर आप ये बी वाई बेस कहें और इसको ये बी एक्स कहें, तो जैसे कि बाय डेफिनेशन हम जानते हैं कि रिलेटिव topology की जो बेस है वो सुपर topology की बेसिक मेंबर्स से बनती है। मिसाल के तौर पे अगर ये आपके पास बी एक्स है और इसके अंदर मेंबर्स हैं आपके पास B one, B two and so on, तो हमने ये पढ़ा था कि रिलेटिव topology की जो बेसिस है वो कैसे बनती है, अगर y का आप इनके साथ इंटरसेक्शन लेते चले जाएं, y intersection B one, y intersection B two and so on, ये आप लेते चले जाएं तो आपके पास इसकी बेसिस बनेगी। तो जाहिर है अगर आपके पास सुपर topology की बेसिस काउंटेबल है तो फिर रिलेटिव topology की बेसिस भी काउंटेबल ही बनेगी आपके पास।